गुड इवनिंग, नमस्कार सभी लोगों को, नमस्कार सभी लोगों का स्वागत है अड्डा 24/7 के एप्लीकेशन के ऊपर। तो आज की क्लास में हम लोगों को पढ़ना था 1905 से लेकर 1920 तक second phase, second phase of Indian National Movement. ठीक, क्या पढ़ना था? Second phase of Indian National Movement. ठीक है, अब कल हमने अपनी बात खत्म की थी 1905 के बंगाल विभाजन पे। फिर हमने आपको बताया था कि इस बंगाल विभाजन के विरोध में बंग भंग आंदोलन शुरू होगा और वो धीरे-धीरे स्वदेशी आंदोलन में बदल जाएगा और फिर स्वदेशी आंदोलन जो है वो धीरे-धीरे पूरे भारत में फैलाने की कोशिश की जाएगी, खासकर दिल्ली, पंजाब और आपके बंगाल, यानी उत्तर भारत में तो ये फैलेगा ही फैलेगा, दक्षिण भारत में ये मद्रास के कुछ इलाकों में और बंबई के कुछ इलाकों में फैला, पूरे भारत में फैल पाया नहीं। महिलाओं ने इसमें जरूर पार्टिसिपेट किया, पर किसान, मुसलमान, इन लोगों ने अपने आप को इस आंदोलन से दूर ही रखा। मुसलमानों के इस आंदोलन से दूर रहने का एक बहुत बड़ा कारण क्या था? बहुत बड़ा कारण ये था कि 1906 में, 1906 में एक घटना हुई और वो घटना क्या थी? मुस्लिम लीग का गठन। वो घटना क्या थी? मुस्लिम लीग का गठन हो गया। ठीक, क्या हो गया? मुस्लिम लीग का गठन हो गया। ठीक है, गुड इवनिंग सभी लोगों को, नमस्कार सभी लोगों का स्वागत है। तो मुस्लिम लीग का जो फॉर्मेशन हुआ, उस फॉर्मेशन में प्रॉब्लम कहाँ थी? ठीक है, क्लियर है? शुरू करें फिर, शुरू करें फिर। अच्छा ठीक है कीर्ति, मैं बात कर लेता हूं बेटा। ठीक है, तो 1906 में मुस्लिम लीग का गठन कहाँ होगा? ढाका। ढाका में नवाब सलीमुल्लाह के घर इनकी बैठक हुई थी। बैठक होगी, एक मीटिंग होगी, ठीक है, मीटिंग होगी। और इससे पहले ये लोग इस तरह का ऑर्गेनाइजेशन बनाने जा रहे हैं, इस बात को लेकर इन लोगों ने उस समय के जो गवर्नर जनरल थे उनका नाम था लॉर्ड मिंटो। लॉर्ड मिंटो के साथ इन लोगों ने क्या किया, लॉर्ड मिंटो के साथ इन लोगों ने ऑलरेडी शिमला में एक बैठक कर ली थी। तो मुस्लिम लीग के बैठक की जो योजना बनेगी वो कहाँ बनेगी? शिमला। और आपको याद होगा मैंने आपको बताया था कांग्रेस को बनाने की योजना भी कहाँ होगी? शिमला। ये सारे लोग शिमला क्यों जाते थे? ये सारे लोग शिमला इसलिए जाते थे क्योंकि शिमला जो है वो विंटर्स के लिए क्या था, अंग्रेजों का वहां पर एक डेस्टिनेशन था। सॉरी, गर्मियों में वो चले जाते थे सब शिमला विमला। जैसे आज भी देखे हो गर्मियों में आप हिल स्टेशन की तरफ जाते हो क्योंकि गर्मी ज्यादा पड़ती थी ना, ठीक है, गर्मी फिर ज्यादा पड़ती थी ना। अच्छा ठीक है बेटा, मैं बात कर लेता हूँ, मैं मैं आज बात कर लूंगा। असल में जब तक मेरी क्लास दस बजे तक खत्म होती है सारा ऑफिस खाली हो चुका होता है, मैं अकेला भूत की तरह घूमता रहता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो नवाब सलीमुल्ला के घर पर बैठक होगी, ठीक है, और सलीमुल्ला को इसका क्या माना जाता है? फाउंडर भी माना जाता है, ठीक, क्लियर, ठीक है। अब यहां पे ना ध्यान से सुनना, आ, इसमें क्या किया गया, आगा खान को, आगा खान को, आगा खान इनको आजीवन अध्यक्ष चुना गया। इनको क्या चुना गया? आजीवन अध्यक्ष चुना गया, ठीक, लाइफ टाइम प्रेसिडेंट चुना गया, लाइफ टाइम प्रेसिडेंट चुन लिया गया। और, और जो है वकार उल मुल्क, दूसरा नाम याद रखना, वकार उल मुल्क, वकार उल मुल्क को प्रथम अध्यक्ष चुना गया था, प्रथम अध्यक्ष चुना गया था, मुस्लिम लीग का फर्स्ट प्रेसिडेंट चुना गया था, फर्स्ट प्रेसिडेंट चुना गया था। पर होता क्या है कि कई बार होता क्या है कि कई बार जब आपसे क्वेश्चन पूछते हैं, क्वेश्चन पूछते हैं तो आगा खान ही ऑप्शन में रहेगा, आपको ऑप्शन में वकार उल मुल्क शायद देखने को ना मिले, वकार उल मुल्क शायद देखने को ना मिले, ठीक। इस समय जो गवर्नर जनरल थे, गवर्नर जनरल कौन थे? गवर्नर जनरल थे लॉर्ड मिंटो, लॉर्ड मिंटो, ठीक। गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड मिंटो, ठीक है। तो इनके साथ ही बैठ के ये लोग सारे जो बेसिकली ये मुस्लिम जमींदार लोगों का समूह था, इसमें ज्यादातर लोग जो है वो क्या थे? मुस्लिम लैंडलॉर्ड्स थे, ठीक। तो ज्यादातर क्या थे इसमें? ज्यादातर मुस्लिम जमींदार वर्ग के लोग थे। और ये चाहते थे कि हमारे यहाँ हमारी भी क्या हो, एक संस्था हो, वर्ग के लोग थे, ठीक है, ज्यादातर मुस्लिम वर्ग के लोग थे। और मुस्लिम लीग ने, मुस्लिम लीग ने बंगाल विभाजन का, बंगाल विभाजन का समर्थन किया था। बंगाल विभाजन का क्या किया था? समर्थन किया था। तो Muslim League supported, supported the partition of Bengal, supported the partition of Bengal, ठीक, ठीक है। देखो मुस्लिम लीग जो है, दोनों रहेगा तो, दोनों रहेगा तो नेचुरल है, हम किसको चुनेंगे? वकार उल मुल्क को चुनेंगे, ठीक। ये तो यार इतना तो रीजनिंग लगा लो, रीजनिंग भी आएगी। अच्छा अब देखो क्या है ना, 1858 में एक कानून बना था जिसको बोलते थे चार्टर एक्ट 1858। जब पढ़ाएँगे सोशल साइंस तब बताएँगे। तो चार्टर एक्ट 1858 में क्या किया गया था, बड़े पैमाने पर मुस्लिमों की संपत्ति को जब्त किया गया था, क्योंकि अंग्रेजों को लगता था कि 1857 का रिवोल्ट जो है वो मुस्लिम षड्यंत्र का परिणाम है, मुस्लिम कॉन्स्पिरेसी है। अगर आप कभी ध्यान दिए होंगे 1857 के रिवोल्ट में तो आपको ज्यादातर लीडर उसमें मुस्लिम वर्ग के लोग मिलेंगे, ठीक। और अंग्रेज लग, अंग्रेजों को लगता था कि ये जो है वो <clears throat> governor general का नाम क्या लिखा है, लॉर्ड मिंटो बेटा, लॉर्ड मिंटो। तो अंग्रेजों को लगता था कि ये मुसलमानों ने जानबूझ के क्या किया है, षड्यंत्र किया है हम लोगों के खिलाफ, तो उनसे बदला लिया गया। आप इमेजिन कीजिए कि 1858 में मुसलमानों की बड़े पैमाने पर संपत्ति जब्त की गई और उनको बिल्कुल ही साइडलाइन कर दिया गया किसी भी तरह के गवर्नमेंट अथॉरिटी से, मतलब सरकार में मुस्लिमों की भागीदारी ना के बराबर थी। आप इमेजिन कीजिए 1858 से जो वर्ग सरकार के भागीदारी में है ही नहीं, उसको 1906 में एक मौका मिलता है जब एक पूरा बड़ा इलाका, यानी जो ईस्टर्न बंगाल का इलाका था, वो उसके पास आ जाता है, तो ये यहाँ पर सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी बन सकते हैं कि नहीं बन सकते हैं? सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी ईस्टर्न बंगाल में बन सकते हैं कि नहीं बन सकते हैं?
बन सकते हैं ना? और अगर बन सकते हैं तो इनके पास एक मौका है ना अपने आप को पॉलिटिकली स्ट्रांग करने का। मौका है कि नहीं है? मौका है तो क्या ये मौका हाथ से चूकेंगे? नहीं चूकेंगे। पर इनको ये नहीं समझ में आ रहा है कि ये पास के फ़ायदे के लिए दूर का नुकसान नहीं देख रहे हैं। इनको लगा कि यार एक अच्छा फ़ायदा है, हमें समर्थन मिल सकता है, हम सरकार के साथ मिलकर काम कर सकते हैं और हम भी कांग्रेस के पैरेलल एक अच्छा ऑर्गेनाइजेशन खड़ा कर सकते हैं। पर सरकार ने इसका इस्तेमाल कैसे किया? सरकार ने इसका इस्तेमाल किया हिंदू वर्सेस मुस्लिम का एंगल खड़ा करके। सरकार ने इसका इस्तेमाल कैसे किया? सरकार ने इसका इस्तेमाल किया डिवाइड एंड रूल की पॉलिटिक्स पे। इसीलिए आप देखते हो जब 1909 में इंडियन गवर्नमेंट एक्ट बनता है तो सरकार तुरंत एक काम करती है क्या? मुसलमानों को हिंदुओं से अलग करके और उनको माइनॉरिटी बना देती है और कहती है कि इनको हम सेपरेट इलेक्टोरेट देंगे, पृथक निर्वाचक मंडल देंगे, यानी जिस सीट पर कोई मुसलमान चुनाव के लिए खड़ा होगा उसको वोट भी कौन करेगा? मुस्लिम ही करेंगे। तो इस तरीके से सरकार ने बिल्कुल लीगल तरीके से क्या किया, डिवाइड एंड रूल की पॉलिटिक्स कर दी। तो डिवाइड एंड रूल की नींव रखी थी कर्जन ने, पर वो फाइनल जाकर होगी 1909 के एक्ट से, अभी आगे पढ़ेंगे। क्लियर है ये पॉइंट? क्लियर है ये पॉइंट? बताओ, क्लियर है ये पॉइंट? बोलो, क्लियर है ये पॉइंट? अच्छा, जिस तरीके से 1906 में, जिस तरीके से 1906 में सारे लोग क्या कर रहे थे, पार्टिसिपेट कर रहे थे, सारे लोग पार्टिसिपेट कर रहे थे, तो कुछ जगहों पर सरकार बहुत परेशान हो गई थी। तो 1906 में ही बंगाल में एक सर्कुलर जारी होगा जिसको कहते हैं कार्लाइल सर्कुलर। क्या कहते हैं? कार्लाइल, कार्लाइल सर्कुलर। ठीक, कार्लाइल सर्कुलर ये बंग, उस समय जो बंगाल के एक्टिंग चीफ सेक्रेटरी थे, बंगाल के, बंगाल के कार्यवाहक, कार्यवाहक मुख्य सचिव, थोड़े दिन के लिए इनको बनाया गया था। इनका नाम था कार्लाइल। इनका नाम क्या था? Carlyle, acting chief secretary of Bengal, acting chief secretary of Bengal, क्या नाम था उनका?
कार्लाइल, ठीक। Acting chief secretary of Bengal Carlile ने अपना सर्कुलर जारी किया, सर्कुलर जारी किया, ठीक। एक्टिंग चीफ सेक्रेटरी कार्लाइल ने क्या किया, अपना सर्कुलर जारी किया और इसमें कहा गया जिसमें, जिसमें छात्रों को, जो लोग कॉलेज में पढ़ रहे थे, आदेश दिया गया, आदेश दिया गया कि वो किसी आंदोलन में, किसी भी मूवमेंट में भाग नहीं लेंगे, आंदोलन में भाग नहीं लेंगे। क्या लगता है आपको, इस आदेश को माना जाएगा या इसका विरोध किया जाएगा? इस आदेश को माना जाएगा या इसका विरोध किया जाएगा? एक्टिंग क्यों दिया इनको? क्योंकि जो मुख्य सचिव थे उस समय के हर्बर्ट रिजले, वो हट गए थे, तो उनकी जगह इनको बना दिया गया था। पिछली क्लास में बताया था ना, कल वाली क्लास में हर्बर्ट रिजले का नाम बताया था ना। तो विरोध होगा, नेचुरल है, क्या होगा, विरोध होगा इसका, है ना, विरोध होगा। तो इसके विरोध में क्या हुआ, इसके विरोध में एक काम ये हुआ कि जगह जगह क्या किए गए, लोगों ने स्कूल कॉलेजेस को क्या कर दिया, छोड़ना शुरू कर दिया। लोगों ने क्या शुरू कर दिया, स्कूल कॉलेज छोड़ना शुरू कर दिया। और जब उन्होंने स्कूल कॉलेजेस छोड़ना स्टार्ट कर दिए तो फिर भैया कुछ ना कुछ तो एस्टैब्लिश करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा? कुछ ना कुछ तो एस्टैब्लिश करना पड़ेगा ना, ऐसे तो काम चलेगा नहीं, ऐसे तो काम चलेगा नहीं कि चल जाएगा काम, बताओ, नहीं चलेगा ना। तो इस समय बंगाल में, बंगाल में राष्ट्रीय शिक्षा के, राष्ट्रीय शिक्षा के प्रसार का कार्य, राष्ट्रीय शिक्षा का मतलब नेशनल एजुकेशन, मतलब भारतीय शिक्षा के प्रसार का कार्य, प्रसार का कार्य एक सोसाइटी थी जिसको बोलते हैं डॉन सोसाइटी। सोसाइटी थी जिसको क्या बोलते हैं, डॉन सोसाइटी द्वारा किया गया, डॉन सोसाइटी द्वारा किया गया, डॉन सोसाइटी द्वारा किया गया, ठीक। और इस डॉन सोसाइटी के, इस जो डॉन सोसाइटी थी, डॉन का मतलब होता है वो गुंडा वाला डॉन नहीं, डॉन का मतलब क्या होता है, जो सुबह का बिल्कुल समय होता है ना। और इसके जो फाउंडर थे उनका नाम था सतीश चंद्र मुखर्जी, सतीश चंद्र मुखर्जी, सतीश चंद्र मुखर्जी, ठीक है, क्लियर। सतीश चंद्र मुखर्जी इसके सचिव थे, ठीक है। इसी समय बंगाल नेशनल कॉलेज की स्थापना हुई, बंगाल नेशनल कॉलेज की स्थापना की गई, कॉलेज की स्थापना की गई और इसका प्रिंसिपल बनाया गया किसे, इसका जो प्राचार्य बनाया गया, जो प्रिंसिपल बनाया गया, वो किसे बनाया गया, अरविंद घोष को। इसका प्रिंसिपल किसे बनाया गया, अरविंद घोष को। और फिर आपकी एससीईआरटी में एक नाम है अवनिंद्रनाथ टैगोर, अवनिंद्रनाथ टैगोर, ठीक। अवनिंद्रनाथ टैगोर जो है, अवनिंद्रनाथ टैगोर जो है, अरे नेशनल एजुकेशन को एक्सपेंड करने का काम किसने किया, डॉन सोसाइटी ने। अब यार तुम लोग एकदम सारी की सारी चीजें दोनों लैंग्वेज में लिखाओगे तो तुम लिखते ही रह जाएँगे, सुना करो ना जब इंग्लिश बोलते हैं तो, ठीक है। अरविंद, सॉरी, अवनिंद्रनाथ टैगोर ने क्या किया, स्वदेशी कला का विकास किया। इन्होंने क्या किया, इंडिजेनस आर्ट, इंडियन आर्ट को डेवलप किया, स्वदेशी कला का विकास किया। ध्यान से सुनिए, ये क्वेश्चन आएगा, ये क्वेश्चन आएगा आपको, इंडियन आर्ट को, Indian style of art, Indian style of art, इसको डेवलप किया, स्वदेशी कला को का विकास किया। इन्होंने वेस्टर्न जो अथॉरिटी थी उसको तोड़ने का काम किया और इन्होंने इस समय एक पेंटिंग बनाई जो बहुत फेमस पेंटिंग है, उसका नाम है भारत माता पेंटिंग, ठीक। तो इन्होंने क्या किया था, भारत माता पेंटिंग बनाई थी, भारत माता पेंटिंग बनाई थी।
पेंटिंग बनाई, ठीक? भारत माता पेंटिंग बनाई 1905 की बात है ये। 1905 की बात है ये, ठीक? 1905 की बात है ये। इनफैक्ट इन्होंने क्या किया, इन्होंने Indian society of oriental art भी स्टैब्लिश किया, ठीक है? Indian society of oriental art, यहाँ लिख देता हूँ। तो पाँच मिनट लेट क्यों होते हो जब समझना मुश्किल होने लगता है तो? तो नोट करके यहाँ लिख रहा हूँ, ध्यान देना कि अवनिंद्रनाथ टैगोर ने, अवनिंद्रनाथ टैगोर ने, अवनिंद्रनाथ टैगोर ने इंडियन क्या किया, इंडियन आर्ट को डेवलप किया और Indian society of oriental art, Indian society of oriental art. Orient का मतलब समझते हो? ओरिएंट का मतलब समझते क्या? इनका रविन्द्रनाथ साथ के साथ कोई छोटे भाई थे उनके। रविन्द्रनाथ टैगोर का पूरा परिवार जो है वो बड़ा ज़बरदस्त था। सत्येंद्रनाथ टैगोर, सुन लिया आपने नाम, अवनींद्रनाथ टैगोर, रविन्द्रनाथ टैगोर, ठीक। ओरिएंट का मतलब समझते हैं कि नहीं? अगर आपने बीएड किया होगा तो बीएड में आपने एक वर्ड सुना होगा प्राच्यवादी, या अगर आपने सीटेट की तैयारी की होगी और मेरे से पढ़े होंगे तो प्राच्यवादी वर्ड ज़रूर सुने होंगे। तो प्राच्य का मतलब होता है वो लोग जो पूर्व की ओर देखते थे, मतलब वो लोग जो भारत के समर्थन की बात करते थे। तो पूर्व को इंग्लिश में क्या कहते थे? ओरिएंट कहते थे। क्या कहते थे? ओरिएंट कहते थे। और इसीलिए ओरिएंट से ओरिएंटलिस्ट बनेंगे, प्राच्यवादी बनेंगे, ठीक। तो ओरिएंट जब यहाँ पर है तो इसका मतलब इंडियन आर्ट यानी पूर्व की कला से संबंधित है, ठीक है। तो अवनींद्रनाथ टैगोर की फ़ेमस पेंटिंग कौन सी थी? भारत माता पेंटिंग। ये क्वेश्चन आ सकता है आपके एक से पाँच वाले में भी, नौ दस वाले में भी, ग्यारह बारह वाले में भी, कहीं भी पूछा जा सकता है। आपकी एससीईआरटी में इसको मेंशन किया गया है, ठीक। क्लियर है यहाँ तक बताओ। अब जो लोग बाद में ज्वाइन किए हैं फिर से बता देता हूं, आज हमको क्या पढ़ना था। आज हमें 1905 से 1920 यानी दूसरा चरण पढ़ना था, सेकंड फ़ेज़ पढ़ना था, ठीक।
सोसाइटी में सचिव थे बेटा वो अर्पणा, सचिव थे, फाउंडर कह लो, सचिव कह लो। तो सेकंड फ़ेज़ था ये Indian National Movement में। 1906 मुस्लिम लीग के गठन यहाँ से क्लास स्टार्ट करनी थी। मैंने बताया कि ढाका में डेका जो जगह थी, वो ढाका में क्या हुआ, नवाब सलीमुल्ला के घर पे इसकी मीटिंग हुई थी और नवाब सलीमुल्ला के घर पे ही ये डिसाइड हुआ कि एक पार्टी बनेगी जिसका नाम होगा मुस्लिम लीग। इसमें जो आजीवन अध्यक्ष बनाए गए थे वो आगा खान बनाए गए थे। जो फ़र्स्ट प्रेसिडेंट बने थे उनका नाम था वकार उल मुल्क, ठीक? क्या नाम था? वकार उल मुल्क, ठीक? ज़्यादातर इसमें मुस्लिम लैंडलॉर्ड्स थे इस पार्टी के अंदर। ये लोग लॉर्ड मिंटो से शिमला में मिले थे और शिमला में ही उन्होंने इसकी प्लानिंग की थी। तो अगर ये क्वेश्चन आ जाए कि मुस्लिम लीग की प्लानिंग कहाँ हुई थी, मुस्लिम लीग की प्लानिंग कहाँ हुई थी, तो प्लानिंग याद रखिएगा कहाँ होगी, शिमला में। इनका एक डेलीगेट जाकर मिलेगा शिमला में, ठीक। और मुस्लिम लीग बंगाल विभाजन को क्या करेगी, सपोर्ट करेगी। मुस्लिम लीग बंगाल विभाजन को क्या करेगी, सपोर्ट करेगी। फिर मैंने बताया बंगाल में जिस तरीके से यह आंदोलन बहुत ज्यादा तेजी से चल रहा था, तो 1906 में सरकार ने उसको रोकने के लिए उन्होंने एक सर्कुलर, एक सर्कुलर इशू किया और उसका नाम था कार्लाइल सर्कुलर। क्यों कार्लाइल सर्कुलर नाम पड़ेगा? क्योंकि उस समय के acting chief secretary of Bengal कौन थे, कार्लाइल नाम का आदमी था, तो उसी के नाम पे इसका नाम क्या पड़ गया, कार्लाइल सर्कुलर। इसमें कहा गया कि कोई भी जो स्टूडेंट हैं वो मूवमेंट के अंदर पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, नेचुरल है स्टूडेंट इसका विरोध करेंगे। बहुत सारे लोगों ने चूँकि बायकॉट करना स्टार्ट कर दिया था, किसका बायकॉट करना स्टार्ट कर दिया था, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स का, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन का, तो एक शिक्षा के लिए स्कूल बनाया गया और उसमें सबसे फेमस जो हुआ वो बंगाल नेशनल कॉलेज हुआ। रविन्द्रनाथ टैगोर की बड़ी भूमिका रही इसको बनाने में। इसके प्रिंसिपल बनाए गए अरविंद घोष और अवनिंद्रनाथ टैगोर ने एक इंडिजिनस आर्ट को स्टार्ट किया, इंडियन स्टाइल ऑफ आर्ट को डिसाइड, आर्ट को स्टाइल शुरू किया और उन्होंने पेंटिंग बनाई भारत माता पेंटिंग, ठीक। उन्होंने एक सोसाइटी भी बनाई थी जिसका नाम था Indian society of oriental art. Clear है यहाँ पे? क्लियर है ये? बढ़ जाए आगे अब, ठीक है। देखो क्या था कि जैसे जैसे स्वदेशी आंदोलन फैल रहा था, तो स्वदेशी आंदोलन की रणनीति क्या होगी, स्वदेशी आंदोलन को लेकर क्या जो है वो स्ट्रेटजी अपनाई जाए, इसको लेकर मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट दोनों के बीच में थोड़ी सी गर्माहट भी हो रही थी, बहसबाजी चल रही थी। एक्सट्रीमिस्ट चाहते थे कि इस मूवमेंट को जारी रखा जाए और पूरे इंडिया में फैला दिया जाए, जबकि मॉडरेट कह रहे थे, और वो सही भी थे, कि देखो हमारे पास अभी इतने लीडर नहीं हैं कि हम पूरे मूवमेंट को फैला सकें, तो हमें कम जगहों पर कंसंट्रेट करना चाहिए। तो मॉडरेट्स का मानना था कि हमें केवल बंगाल तक इसको सीमित रखना चाहिए। तो what should be the strategy of Swadeshi movement, इस बात को लेकर बहुत ज्यादा खींचतान हो रही थी। उसके अलावा दोनों के जो वैचारिक मतभेद थे वो तो चल ही रहे थे, वो एक दूसरे को पसंद उतना करते नहीं थे। एक्सट्रीमिस्ट लगातार अक्यूज करते रहते थे मॉडरेट्स को। तो ऐसा लग रहा था कि 1906 का जो कॉन्फ्रेंस होने वाला है कांग्रेस का, उसमें कुछ मतभेद क्या हो जाएँगे, सामने आ जाएँगे। लेकिन यहाँ पर नरमपंथियों ने समझदारी दिखाई और उन्होंने दादा भाई नौरोजी को अध्यक्ष बना दिया, जबकि गरमपंथी बाल गंगाधर तिलक को अध्यक्ष बनाना चाहते थे। लेकिन जब लोगों को पता चला कि भाई दादा भाई नौरोजी अध्यक्ष बन रहे हैं, तो फिर सब लोग अपना हाथ पीछे खींच लिए, क्योंकि दादा भाई नौरोजी भाई बहुत सम्मानित व्यक्ति थे, लोग बहुत उनका रिस्पेक्ट करते थे। He was the grand old man of India ना। तो 1906 का कांग्रेस कॉन्फ्रेंस, ठीक, 1906 का कांग्रेस कॉन्फ्रेंस कहाँ होगा? कलकत्ता में। कहाँ होगा? कलकत्ता में। अध्यक्ष कौन होंगे? दादा भाई नौरोजी। अध्यक्ष कौन होंगे? दादा भाई नौरोजी। क्या थे इसमें? अध्यक्ष थे, प्रेसिडेंट थे। और इस आंदोलन में गरमपंथियों की बात मानकर क्या किया गया, सॉरी, इस अधिवेशन में, इस अधिवेशन में, इस अधिवेशन में स्वराज का, स्वराज का प्रस्ताव, जो कि डिमांड थी बहुत समय से, गरमपंथी क्या कर रहे थे, डिमांड कर रहे थे, ठीक है, गरमपंथी क्या कर रहे थे, डिमांड कर रहे थे, स्वराज का प्रस्ताव पास किया गया, स्वराज का प्रस्ताव पास किया गया। तो resolution of Swaraj, resolution of Swaraj was passed by कांग्रेस। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि स्वराज का प्रस्ताव किसकी अध्यक्षता में पास हुआ, और ऑप्शन नंबर ए रहेगा बाल गंगाधर तिलक। आपके दिमाग में आएगा कि हाँ यार स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, तिलक ही बोले थे, आप आंसर लगा देंगे ए, आपका हो जाएगा गलत। तो याद रखिएगा अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि स्वराज का प्रस्ताव किसकी अध्यक्षता में पास हुआ, तो किसकी अध्यक्षता में पास हुआ? दादा भाई नौरोजी। और यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट बात आपको बता दे रहा हूँ जो आपके एग्जाम में पूछी जा सकती है, ठीक, वो ये कि इससे पहले, इससे पहले बिफोर दिस कॉन्फ्रेंस 1905 में वाराणसी अधिवेशन में, वाराणसी अधिवेशन में स्वशासन का प्रस्ताव, स्वशासन का प्रस्ताव, resolution of self ruling, resolution of self ruling, Swaraj स्वशासन का प्रस्ताव गोपाल कृष्ण गोखले की अध्यक्षता में, गोपाल कृष्ण गोखले की अध्यक्षता में, अध्यक्षता में पास हुआ था, पास हुआ था। तो वाराणसी कॉन्फ्रेंस में प्रेसिडेंट कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। और वाराणसी कॉन्फ्रेंस में क्या हुआ था? वाराणसी कॉन्फ्रेंस में रेजोल्यूशन ऑफ सेल्फ रूलिंग हुआ था। अब यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज जानना चाहता हूँ आप लोगों से, और उसी एक चीज से मुझे समझ में आ जाएगा कि कौन कितना सीरियस है एग्जाम के लिए। आप केवल हल्ला मचाते हैं या आप वाकई पढ़ भी रहे हैं, क्योंकि दिन ब दिन लोगों के देखने की संख्या कम होती जाती है, तो धीरे-धीरे सबका एक दो क्लास तक जोश रहता है, उसके बाद धीरे-धीरे जोश ठंडा पड़ने लगता है। मेरे को जल्दी से बताइए कि स्वशासन में और स्वराज में what is the difference between स्वशासन एंड स्वराज। मैं बता चुका हूँ आपको, बताइए जल्दी से Comment करके, बताइए जल्दी से Comment करके, बताइए।
क्या हो जाएगा जवाब? स्वशासन मीन्स सेल्फ रूल। अच्छा जी, इतना मारेंगे तुम लोगों को ना, इतना मारेंगे तुम लोगों को, तुम लोगों की बुद्धि सही हो जाएगी। हम बताए थे कि स्वशासन का मतलब क्या हो गया? स्वशासन का मतलब हो गया participation in, participation in administration, participation in administration. तुम लगे हमें हिंदी बताने। पार्टिसिपेशन इन एडमिनिस्ट्रेशन यानी प्रशासन में भागीदारी, प्रशासन में भागीदारी। और मैंने आपको बताया था स्वराज का मतलब क्या होता है। स्वराज का मतलब होता है participation, participation in law making, मतलब कानून बनाने में, कानून बनाने में भागीदारी। ये डिफरेंस होता है दोनों में, ठीक, ये डिफरेंस होता है दोनों में। आई बात समझ में? बोलो, क्लियर है? ठीक है। अच्छा, दूसरी तरफ क्या हो रहा था कि बार-बार ना जो स्वदेशी मूवमेंट था वो बहुत तेजी से फैल रहा था, तो एक कमेटी बनाई गई थी अगस्त 1906 में। सरकार ने सोचा कि भाई ऐसे बात बनेगी नहीं, तो अगस्त 1906 में एक कमेटी बनाई गई जिसको कहते हैं अरुंडेल कमेटी। क्या कहते हैं? Arundale committee. Arundale committee बनाई गई 1906 अगस्त में। और इस कमेटी को यह विचार करना था कि बंगाल विभाजन का <clears throat> क्या किया जाए, बंगाल विभाजन का क्या किया जाए, ठीक। तो अरुंडेल कमेटी जो है वो वॉइसराय लॉर्ड मिंटो द्वारा, वाइसरॉय, वाइसरॉय लॉर्ड मिंटो सेकंड था ये, सेकंड द्वारा बनाई गई बनाई गई, ठीक। जॉर्ज अरुंडेल जॉर्ज अरुंडेल इसके अध्यक्ष थे अध्यक्ष थे। और इस कमेटी ने क्या किया, इस कमेटी ने क्या किया, इस कमेटी ने बंगाल विभाजन को रद्द करने का की सलाह दी। इस समिति ने, इस समिति ने, इस समिति ने बंगाल विभाजन को, बंगाल विभाजन को रद्द करने की, रद्द करने की सलाह दी। बंगाल विभाजन को रद्द करने की सलाह दी कि आप इसको क्या कर दीजिए, क्वॉश कर दीजिए, इसको क्या कर दीजिए, डिसमिस कर दीजिए। ठीक, बंगाल विभाजन को रद्द करने की सलाह दी। ठीक है। अरे बेटा जॉर्ज अरुंडेल हिंदी में लिखे अंग्रेजी में लिखे, बात तो एक ही है ना यार। ठीक है, ठीक है भैया रश्मि रथी, ठीक है। तो ये सारी चीजें चल रही थी और 1907 में इसी सब बैकग्राउंड में क्या होगा, सूरत अधिवेशन होगा। क्या होगा? सूरत अधिवेशन होगा, सूरत कॉन्फ्रेंस, सूरत कॉन्फ्रेंस होगा। अध्यक्ष कौन थे? अध्यक्ष कौन थे? अध्यक्ष थे रास बिहारी घोष। ठीक, कौन थे अध्यक्ष? रास बिहारी घोष, नरमपंथी नेता थे, ये उसके अध्यक्ष थे। इस अधिवेशन में, इस अधिवेशन में गरम पंथियों ने, इस अधिवेशन में गरम पंथियों ने क्या किया था? एकदम पहले तो ये हो गया था कि हम लोग क्या करेंगे, इस अधिवेशन का बायकॉट कर देंगे अगर हमारी बात नहीं मानी गई। तो उनके कुछ प्रस्ताव थे, स्वराज, स्वदेशी बहिष्कार और राष्ट्रीय शिक्षा। कौन कौन से प्रस्ताव थे? स्वराज, स्वदेशी बहिष्कार बहिष्कार तथा राष्ट्रीय शिक्षा राष्ट्रीय शिक्षा के प्रस्ताव को प्रस्ताव को पास कराने की बात की बात की कि आप लोग स्वराज को मुख्य कार्यक्रम बना लीजिए। स्वराज को क्या बना लीजिए? मुख्य कार्यक्रम बना लीजिए। ठीक, स्वराज को क्या बना दीजिए? मुख्य कार्यक्रम बनाइए। स्वदेशी चीजों के इस्तेमाल को अपना मुख्य कार्यक्रम बनाइए। बायकॉट को मुख्य कार्यक्रम बनाइए कि हम सरकार का बायकॉट करेंगे, और नेशनल एजुकेशन को अपना मुख्य कार्यक्रम बनाइए, जिसको लेकर नरमपंथी थोड़े से रिलेक्टेंट थे। नरमपंथियों को लगता था कि सरकार से सहयोग करना चाहिए, अगर हम लोग लगातार बायकॉट की रणनीति अपनाएँगे तो सरकार हमारा क्या करेगी, कहीं ना कहीं हमारा दमन करना शुरू कर देगी, हमको सप्रेस करना शुरू कर देगी। पर ये लोग इस पर जोर दे रहे थे। इसी बात को लेकर थोड़ा सा, थोड़ा गहमा गहमी ज्यादा हो गई और फिर क्या हुआ, कांग्रेस का विभाजन हो गया। इसी अधिवेशन में, इसी अधिवेशन में कांग्रेस का डिवीजन हो गया, कांग्रेस का विभाजन हो गया। तो डिवीजन ऑफ कांग्रेस या पार्टीशन ऑफ कांग्रेस। अभिजीत कह रहे हैं रिपीट कर दो सर। रासबिहारी बोस नहीं अभिजीत, रासबिहारी घोष बेटा। रासबिहारी बोस जो थे वो क्रांतिकारी थे, वो अलग आदमी है, ठीक है। तो कांग्रेस का ही क्या हो जाएगा, पार्टीशन हो जाएगा। थोड़ी देर में वहां पर जूतम पैजार होने लगेगी, जूतम पैजार होने लगेगी, लोग एक दूसरे को मारना वारना शुरू कर देंगे। गरमपंथी लाला लाजपत राय को अध्यक्ष बनाना चाहते थे, जबकि नरमपंथियों ने उनको बना दिया, किसे, रासबिहारी घोष को। ठीक, मॉडरेट्स चाहते, अरे एक्सट्रीमिस्ट चाहते थे कि कौन अध्यक्ष बने, लाला लाजपत राय अध्यक्ष बने। ठीक, बोलिए, क्लियर है? बोलिए, क्लियर है? ठीक है। मोतीलाल घोष नाम के एक व्यक्ति थे, उन्होंने कोशिश की कि दोनों पक्षों में समझौता हो जाए, पर बात नहीं बनी। मोतीलाल घोष ने दोनों पक्षों के मध्य समझौता पैक्ट कराने की कोशिश की, समझौता कराने का प्रयास किया, परंतु वह असफल रहे थे, असफल रहे थे। <clears throat> दोनों पक्षों के बीच प्रयास किया। सर एक्सट्रीमिस्ट एक्सट्रीमिस्ट का मतलब होता है गरमपंथी, <clears throat> गरम दल या गरमपंथी। सर बीपीएससी और सीटेट एक ही डेट पे होगा। बेटा तभी तो मैं कह रहा हूं कि बीपीएससी शायद आगे बढ़ जाए, क्योंकि सीटेट को तो बढ़ाएंगे नहीं, सीटेट को तो बढ़ाएंगे नहीं, ठीक है, तो शायद वो आगे बढ़ जाए बीपीएससी का, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात, इस अधिवेशन में, इस कॉन्फ्रेंस में एक अमेरिकन जर्नलिस्ट था, अमेरिकी पत्रकार, जिसका नाम था डब्ल्यू एच नेविंसन। ठीक, क्या नाम था? नेविंसन। डब्ल्यू एच तो हिंदी में लिख लोगे ना, तो नेविंसन अमेरिकी जर्नलिस्ट था, अमेरिकी पत्रकार मौजूद था, ठीक। तो वो उसका क्या था? आई विटनेस था। क्या था उसका? आई विटनेस था, प्रत्यक्षदर्शी था, प्रत्यक्षदर्शी था। इसके बाद क्या होगा, इन लोगों को, गरमपंथियों को कांग्रेस से क्या कर दिया जाएगा? हटा दिया जाएगा। ठीक, गरमपंथियों को कांग्रेस से क्या कर दिया जाएगा? हटा दिया जाएगा। और इसी नोट में एक पॉइंट जान लो कि इसी अधिवेशन को, इसी अधिवेशन को पचासी से अधिवेशन शुरू हुए तो पचासी, छियासी, सत्तासी, अट्ठासी, नवासी, नब्बे, इक्यानवे, बानवे, तिरानवे, चौरानवे, पंचानवे, छियानवे, संतानवे, अंठानवे, निन्यानवे, सौ, तो सोलह अधिवेशन उधर हुए। और फिर एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, सात अधिवेशन, मतलब कि आपके तेईसवां अधिवेशन था कौन सा? जो सूरत का अधिवेशन था। इसी अधिवेशन को, इसी अधिवेशन को यानी तेईसवां अधिवेशन। इसीलिए 1908 वाले को आप चौबीसवां नहीं बोलते हो, तेईसवां बोलते हो, ठीक है? तो याद रखना ऐसे भी सवाल आ जाता है, ठीक? तो इसी अधिवेशन को मद्रास में मद्रास में फिर आयोजित किया गया, फिर आयोजित किया गया, फिर से रीऑर्गेनाइज किया गया और गरम पंथियों को, एक्सट्रीमिस्ट को, गरम पंथियों को कांग्रेस से कांग्रेस से बाहर कर दिया गया, बाहर कर दिया गया, ठीक है। नेविंसन लिखा है बेटा, N E V I N S O N, Nevinson, ठीक है। और यहाँ पे फिर से अध्यक्ष किसको बनाया जाएगा? यहाँ पर फिर से प्रेसिडेंट किसको बनाया जाएगा? प्रेसिडेंट फिर से बनेंगे कौन? रास बिहारी घोष। रास बिहारी घोष फिर से अध्यक्ष बनेंगे। सनी पूछ रहे हैं कि सर पीडीएफ कहाँ से मिलेगा? एक तो हमारा नाम आपका नाम सेम है और ये होने के बाद आप ये सवाल पूछ रहे हैं, बड़ा मतलब मेरे लिए बहुत ही दुखदाई बात है। जहाँ आपकी क्लास होती है उसी के बगल में पीडीएफ लगा होता है, अटैचमेंट लगा होता है। शिवशंकर कुमार पूछ रहे हैं पूरा नाम, किसका पूरा नाम? डब्ल्यू एच नेविंसन का। क्या करोगे पूरा नाम जान के, हम खुद आज तक नहीं जाने, जरूरत नहीं है। बोलिए, क्लियर है? अब जरा ध्यान से सुनिएगा मेरी बात। गवर्नमेंट यही चाहती थी क्या कि नरमपंथी और गरमपंथियों के बीच में क्या हो जाए, दिक्कत फैल जाए। गरमपंथियों को यह नहीं समझ में आता था कि जब वो बायकॉट करने जाते हैं, जब वो बायकॉट करने जाते हैं तो सरकार इसलिए उनकी बात सुनती है क्योंकि नरमपंथी बार-बार यही बात तो कहते हैं कि आप भारत में अन-ब्रिटिश रूल चला रहे हो। तो जब हम अपनी मांग के लिए सड़क सड़कों पे उतर रहे हैं तो फिर आप हमारे ऊपर लाठी चार्ज कर रहे हो, तो हम गलत क्या कह रहे हैं कि हमारे यहाँ अन-ब्रिटिश रूल है। क्या आप इंग्लैंड में भी यही काम करते? नहीं करते। तो नरमपंथी कहीं ना कहीं गरमपंथियों के लिए क्या करते थे, एक कवर का काम करते थे।
और जब गरमपंथी नरमपंथियों को बोलते थे कि अगर आप सड़क पे नहीं उतरेंगे तो ये आपकी बात नहीं मानेंगे, देखिए हम सड़क पे उतरेंगे तो ये अपने आप बात सुनेंगे, तो सरकार जो मॉडरेट्स थे उनकी बात इसलिए मानती थी कि अगर इनकी बात नहीं मानी गई तो गरमपंथियों का पब्लिक सपोर्ट बढ़ता जाएगा। यानी दोनों एक दूसरे को, मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते थे। यूनिटी की वजह से सरकार उनको क्या कर रही थी, सुन रही थी, जितनी भी बातें सुन रही थी। दस में से दो डिमांड मांगी जाती थी, अगर दस में से दो डिमांड अगर पूरी हो रही थी तो हो तो रही थी ना। जैसे ही ये विभाजन हुआ, फिर ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बताया कि वो क्यों दुनिया की सबसे पावरफुल गवर्नमेंट थी। इसके बाद जैसे ही नरमपंथी कोई सरकार के पास गया कि सर ये देखिए जरा एक ये सड़क बनवा दीजिए, हम आए हैं, तो उनको वहीं ऑफिस से भगा दिया गया कि निकल जाओ यहाँ से, नहीं इतना लाठी मारेंगे कि बुद्धि सही हो जाएगा। पीठ पीछे जाके धरना प्रदर्शन करते हो, बायकॉट करते हो, अभी आए हो काम कराने, भग जाओ यहाँ से, नहीं बहुत मारेंगे। और फिर अगली बार जब कोई गरमपंथी उतरेगा ना कि जिंदाबाद मुर्दाबाद हाय हाय, तो इतना लाठी मारेंगे सब कि मार मार के सुझा देंगे। गरमपंथियों की हालत ये हो गई, गरमपंथियों की हालत ये हो गई कि उनको देश छोड़ के भागना पड़ गया। तिलक को उठा के जेल में डाल दिया गया। तिलक छह साल के लिए मांडले जेल चले गए। बर्मा की जेल में छह साल के लिए उनको मांडले जेल भेज दिया गया। लाला लाजपत राय को देश छोड़कर भागना पड़ गया। लाला लाजपत राय अमेरिका चले गए। बिपिन चंद्रपाल अंडरग्राउंड हो गए, पकड़ा गए बेचारे अरविंद घोष। अरविंद घोष को हावड़ा षड्यंत्र केस में उठाकर क्या किया गया, जेल में डाल दिया गया। और कहते हैं कि जेल में वो थोड़े दिन बाद जब छूट गए माफीनामा लिख के, तो फिर उन्होंने सक्रिय राजनीति से संन्यास ले लिया और वो पौंडीचेरी में अपना जाके आश्रम बना दिए और वहीं पे अपना लाइफ डिवाइन वाइन टाइप की किताब विताब लिखने लगे। बोले मैं आध्यात्मिक रूप से सपोर्ट करूंगा। मारे होंगे सब जेल में, उल्टा टांग के मिर्चे का छौंका दे दे के मारे होंगे कि करोगे आंदोलन, तो बोले नहीं नहीं हम सक्रिय राजनीति से संन्यास ले रहे हैं और नरमपंथियों की बात सुन नहीं रहे हैं। यही होता है जब कई बार आप जोश जोश में झगड़ा कर लेते हैं ना, कई बार जब आप जोश जोश में झगड़ा कर लेते हैं तो आपको पता ही नहीं चलता। सर ईयर बता दीजिए रीऑर्गेनाइजेशन का। अरे यार इसी को जब किया जाएगा तो 1908 हो जाएगा ना ईयर, ठीक है। तो जब आप झगड़ा कर लेते हैं तो आपको पता नहीं चलता कि यार झगड़ा हो गया। फिर क्या होता है, अब आप गर्लफ्रेंड से झगड़ा कर लिए या बॉयफ्रेंड से झगड़ा कर लिए कि ऐसा करो आज के बाद हमको फोन मत करना और आज के बाद तुम्हारी शक्ल नहीं देखेंगे हम, निठल्ले कहीं के, हट जाओ यहाँ से मेरी आंख के सामने से। फिर उस समय तो जोश जोश में झगड़ा आ जाता है, बाद में पता चलता है कि यार नहीं करना चाहिए था यार, हमारी बात भी तो मानता है। कहते हैं कि आज पिज्जा खाने का मन है तो खिलाता तो है, या हम कहते हैं कि यार आज भूख लगी तो घर से बढ़िया देसी घी का हलवा तो बना के ले आती है। तो फिर रात में पैचअप होता है कि अच्छा सुनो, अच्छा सुनो ना, I am sorry, अरे ठीक है, हो जाता है ना झगड़ा।
तो जब आपको अपनी गलती का एहसास होता है तभी आप पैचअप करते हैं। तो कांग्रेस में भी मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट दोनों को अपनी गलती का एहसास होगा। ठीक, कब होगा एहसास? होगा दिसंबर 1915 में कांग्रेस के पुनर्गठन का, कांग्रेस के पुनर्गठन का निर्णय लिया गया। कांग्रेस के पुनर्गठन का निर्णय लिया गया। ठीक, the decision, the decision of the reunification of Congress, reunification of Congress was taken in December 1915, December 1915। ठीक, डिसीजन दिसंबर 1915 में लिया जाएगा और चूंकि दिसंबर 1915 में डिसीजन लिया गया था तो अगले ही साल यानी 1916 लखनऊ कॉन्फ्रेंस में क्या होगा, लखनऊ अधिवेशन में क्या होगा, अध्यक्ष होंगे कौन? अध्यक्ष होंगे अंबिका चरण मजुमदार। अध्यक्ष कौन होंगे? अंबिका चरण मजुमदार। लखनऊ अधिवेशन में दोनों एक साथ, दोनों एक साथ हो लिए, उपस्थित हो गए। तो both parties presented, presented together in 1916 Lucknow conference, 1916 Lucknow conference, 1916 Lucknow conference. Sir science और ज्योग्राफी का कुछ कीजिए, क्यों क्या हो गया उसमें, क्या हो गई? ठीक, तो इनके बीच में कोई समझौता नहीं हुआ था, ये दोनों लोग साथ आ गए थे। इसीलिए आप एक कॉमन मिस्टेक क्या कर देते हैं, जब आपसे सवाल पूछा जाता है कि लखनऊ समझौता किसके बीच हुआ, तो आप में से कई बार लोग क्या करते हैं, उसको लिख देते हैं कि गरम पंथ और नरम पंथ के बीच। नहीं, उनके बीच में कोई पैक्ट नहीं साइन हुआ था, ये दोनों लोग तो आ गए साथ में। पैक्ट किसके बीच में साइन हुआ? इसी अधिवेशन में, इसी अधिवेशन में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में, कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में लखनऊ समझौता होगा। लखनऊ समझौता हुआ। तो Lucknow pact, Lucknow pact between Congress and Muslim League, Congress and Muslim League, ठीक है। बोलो। अब सात क्लास चल रही है आज ही जियो और साइंस की साथ में हुई। साइंस क्या जनरल पेपर वाली? जनरल पेपर वाली? सर रिक्वेस्ट है कि ज्योग्राफी आप पढ़ाई। अरे यार कीर्ति एक बात बताओ, मेरे को सोशल साइंस में पॉलिटी हिस्ट्री भी पूरी पढ़ानी है, Indian National Movement भी पढ़ाना है, नाइन टेंथ वाला भी पढ़ाना है, कहाँ से इतना समय निकालें? सीटेट के दो दो बैच ऑलरेडी मेरे पास हैं, यूट्यूब पे भी क्लास है, अरे मर जाऊंगा यार। ठीक है चलो मैं बात कर लेता हूँ, मैं सर से बात कर लूंगा, टेंशन ना लो। पीजीटी ज्योग्राफी का बैच नहीं है बेटा, हटा दिया गया है। अरे बाप रे बाप, नहीं नहीं मैं बात कर लूंगा, टेंशन ना लो, ठीक है। चलो फिर आज के लिए इतना ही। कल कहाँ से बढ़ेंगे? कल कहाँ से बढ़ेंगे हम लोग? यहीं से अपनी बात आगे बढ़ाएंगे ना। कहाँ से? लखनऊ कॉन्फ्रेंस से, ठीक। कहाँ से? लखनऊ कॉन्फ्रेंस से अपनी बात हम लोग आगे बढ़ाएंगे, ठीक। चलो फिर आज के लिए इतना ही, tata bye bye. <clears throat> Alternate day पढ़ा दीजिए। अच्छा ठीक है, <laughs> ठीक है ठीक है, रुक जाओ रुक जाओ, ठीक है, देखता हूँ, बात करता हूँ, ठीक है। कल सैटरडे, हाँ कल है क्लास, कल क्लास है आपकी।